Jai Jinendra गुरु जी, जय जिनेंद्र बच्चों। बच्चों, आज की कहानी का शीर्षक है परमात्मा का नाम और मित्रता का पैगाम। अजमेर में एक उरपाल नाम का महाप्रतापी सम्राट हुआ। उसका इकलौता युवराज रणपाल नाम का पुत्र था। राजपुताने का जैन वीर युवराज रणपाल एक सुंदर, स्वस्थ, सुशील, सुशिक्षित किशोर था। एक दिन की बात है, सम्राट उरपाल राज दरबार में अपने सिंहासन पर आसीन थे। तभी उसी समय पड़ोसी मित्र राज्य की जोगनीपुर के नवाब शाह सुल्तान आपके राज्य पर आक्रमण की योजना बना रहे हैं। सम्राट ने पत्र पढ़ा तो प्रथम तो कुछ गंभीर हुए, परंतु क्षण भर में ही साहस और शूरवीरता का ऐलान करते हुए बोले, क्या कोई ऐसा बहादुर इस भरी सभा में है जो शाह सुल्तान को जीवित पकड़कर ला सके? तभी अत्यंत बुलंद आवाज में युवराज रणपाल ने हाथ उठाकर संक्षिप्त सा उत्तर दिया, मैं ला सकता हूँ। सम्राट ने कहा, बेटा तुम वीर हो, पराक्रमी हो, लेकिन शाह सुल्तान बहुत शक्तिशाली है। रणपाल ने कहा, हे राजन, आप हमें आशीर्वाद दीजिए कि हम विजय पताका लेकर लौटें। रणपाल पिता से आज्ञा आशीर्वाद लेकर शाह सुल्तान से युद्ध करने रणभूमि में जा पहुंचा। वीर पुत्र रणपाल सुल्तान के द्वारा बंदी बना लिया गया और कारागार में डाल दिया गया। सम्राट उरपाल का इकलौता पुत्र था। सुनकर उन्हें बड़ा खेद हुआ। रणपाल ने बचपन में ही धर्म शिक्षा दिगंबर मुनि के पास ली थी। अतः एकांत में आदि जिनेंद्र की स्तुति करते हुए 46वें काव्य का शुद्धि मंत्र के साथ जाप करना प्रारंभ कर दिया। बस फिर क्या था, कारागार में सुंदर सा पलंग बिछ गया। देवियां सेवा में रत हो गईं, जंजीर टूट गई। दूसरे दिन रणपाल सीधा सुल्तान के दरबार में पहुंच गया। रणपाल को दरबार में उपस्थित देख सुल्तान को आश्चर्य हुआ। उसने कोतवाल से कहा, पहरेदारों से पूछा, वह सब कैसे हुआ? तो कोई भी इसका यथार्थ उत्तर न दे सका।
इस बार सुल्तान ने स्वयं अपने हाथों से रणपाल को लोहे की बेड़ियां से जकड़कर कारागार में बंद कर दिया और एक झरोखे से पहरेदारी करने लगा। जैसे ही रात्रि के 12 बजे की 46वीं काव्य का स्मरण करते ही रणपाल की लोह जंजीरें टूट गईं। सुंदर सा पलंग, उस पर कोमल बिछौना, तकिया और देवियां उसकी सेवा कर रही थीं। यह देख सम्राट आश्चर्य से भर गया। सुबह होते ही रणपाल सुल्तान के दरबार में जा पहुंचा। सुल्तान ने रणपाल को देख छाती से लगा लिया और पास में ही बिठाकर ससैन्य आदर के साथ अजमेर नगर की ओर प्रस्थान कराया तथा भविष्य में अजमेर नरेश हमारा प्रिय मित्र होगा, यह घोषणा कर दी। सुल्तान ने जैन धर्म का भी आदर सम्मान करना प्रारंभ कर दिया।